नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल noblegyan में। चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि के अलावा दो गुप्त नवरात्रि माघ आषाढ़ आती है। शारदीय नवरात्रि अश्विन माह में शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को मनाई जाती है। इस पर्व पर भक्त नौ दिनों तक मां अम्बे की पूजा करते हैं और व्रत रखते हैं। सनातन धर्म में त्योहारों का विशेष महत्व है। नवरात्रि का पर्व भी खास अवसरों में से एक है। नवरात्रि में नौ दिनों तक मां दुर्गा के नौ रूपों की पूजा अर्चना की जाती है। साल में चार बार नवरात्रि का पावन त्योहार आता है। चैत्र और शारदीय नवरात्रि के अलावा दो गुप्त नवरात्रि आती है। हालांकि सबसे ज्यादा महत्व शारदीय नवरात्रि का है। पंचांग के अनुसार शारदीय नवरात्रि का त्योहार हर साल अश्विनी माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को मनाया जाता है। नवरात्रि के दसवें दिन दशहरा मनाया जाता है। इस साल शारदीय नवरात्रि का त्योहार तीन अक्टूबर से बारह अक्टूबर तक मनाया जाएगा। शारदीय नवरात्रि 2024 तिथियां। नवरात्रि दिन एक, तीन अक्टूबर 2024 गुरुवार मां शैलपुत्री की पूजा। नवरात्रि दिन दो, चार अक्टूबर 2024 शुक्रवार मां ब्रह्मचारिणी की पूजा। नवरात्रि दिन तीन, पाँच अक्टूबर 2024 शनिवार मां चंद्रघंटा की पूजा। नवरात्रि दिन चार, छह अक्टूबर 2024 रविवार मां कूष्मांडा की पूजा। नवरात्रि दिन पाँच, सात अक्टूबर 2024 सोमवार मां स्कंद माता की पूजा। नवरात्रि दिन छह, आठ अक्टूबर 2024 मंगलवार मां कात्यायनी की पूजा। नवरात्रि दिन सात, नौ अक्टूबर 2024 बुधवार मां कालरात्रि की पूजा। नवरात्रि दिन आठ, दस अक्टूबर 2024 गुरुवार मां सिद्धिदात्री की पूजा। नवरात्रि दिन नौ, ग्यारह अक्टूबर 2024 शुक्रवार मां महागौरी की पूजा। नवरात्रि दिन दस, बारह अक्टूबर 2024 शनिवार विजय दशमी। नवरात्रि दिन ग्यारह, तेरह अक्टूबर 2024 रविवार दुर्गा विसर्जन। शारदीय नवरात्रि पूजा और कलश स्थापना विधि। सबसे पहले सुबह उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। घर की अच्छे से साफ सफाई करें। मुख्य द्वार की चौखट पर आम के पत्तों का तोरण लगाएं। पूजा के स्थान को गंगाजल से पवित्र करें। अब चौकी पर मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित करें। उत्तर और उत्तर पूर्व दिशा में कलश की स्थापना करें। कलश स्थापना के लिए एक मिट्टी के बर्तन में जौ के बीज बोएं। तांबे के कलश में शुद्ध पानी और गंगाजल डालें। कलश पर कलावा बांधें। इसके बाद उसमें दूर्वा, अक्षत और सुपारी भी डालें। फिर कलश पर चुनरी मौली बांध कर एक सूखा नारियल रखें। विधि विधान से माता की पूजन करें। दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। आखिरी में आरती करें और प्रसाद का वितरण करें। शारदीय नवरात्रि पूजा सामग्री। नवरात्रि में मां शक्ति के अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। पूजा सामग्री में कुमकुम, पुष्प, देवी की मूर्ति या फोटो, जल से भरा कलश, मिट्टी के बर्तन, जौ, लाल चुनरी, लाल वस्त्र, नारियल, अक्षत, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, मिश्री, कपूर, श्रृंगार का सामान, दीपक, घी, फल, मिठाई और कलावा। आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा जरूर लिखें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। धन्यवाद।